ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे Bhakti Bhavna YouTube channel पर। 17 मार्च, बड़ी पूर्णमासी गुरुवार, होलिका दहन। दोस्तों, इस बार होलिका दहन पर बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। काफी ग्रहण की स्थिति बहुत ही अच्छी रहने वाली है, जो लगभग आठ राशियों के लिए विशेष ही शुभ है। आठ राशि बेहद ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली है। पूर्णमासी के दिन सत्यनारायण भगवान की कथा की जाती है और आपने सुना भी होगा, सत्यनारायण की कथा जब आती है तो राजा त्वंदोज ने प्रसाद त्यागा था, जिसकी वजह से उसका सब कुछ नष्ट हो गया था। उसने वापस जाकर के प्रसाद खाया तो फिर उसे सब कुछ प्राप्त हुआ। उसी प्रकार से साधु की जो लड़की थी वह प्रसाद की अवज्ञा के प्रसाद को छोड़कर के पति के दर्शन के लिए चली गई, इसलिए भगवान ने उसके पति को जो है नाव सहित पानी में डुबो दिया। तो आप देख सकते हैं कि प्रसाद का कितना महत्व है। अगर वही प्रसाद भगवान के सामने मंत्र जाप करके खाया जाए तो उसका विशेष महत्व होता है, फल प्राप्त होता है। इस दिन लड्डू गोपाल जी को स्नान कराएं, स्नान करा के वस्त्र पहनाएं। तो पूर्णमासी के दिन आपको प्रसाद जरूर लेना है। कैसे लेना है कि भगवान की जब आप पूजा कर लें, उसके बाद भगवान के सामने केले का फल और आटे का प्रसाद भून करके रखना है या खीर का प्रसाद बना करके रख दें, हलवे का प्रसाद बना के भी रख सकते हैं। उसके बाद में सत्यनारायण भगवान की कथा सुननी है। आपको संकल्प करना है कि आप कितने व्रत रख सकते हैं, उस हिसाब से आपको संकल्प जरूर करना है। सकाम और निष्काम दो प्रकार की पूजा होती है। निष्काम का मतलब है कि आपकी कोई इच्छा ही नहीं है, भक्ति के लिए आप कर रहे हैं, और सकाम का मतलब है कि आप अपने उद्देश्य के लिए भगवान की पूजा कर रहे हैं। इस दिन भगवान शिव की पूजा का भी विशेष महत्व होता है। भगवान शिव की पूजा भी करनी चाहिए। गौ माता की पूजा करनी चाहिए। गौ माता की पूजा का भी विशेष महत्व होता है। इस दिन जितना संभव हो जो प्रसाद आपने बनाया गौ माता को भी खिला करके आए। जो गुरुवार का व्रत रखते हैं वह इस दिन केला ना खाएं। अठारह तारीख को आप दूसरे दिन केला खा लें। तो भगवान के सामने संकल्प पूर्वक फिर तुलसी के पत्र, ग्यारह तुलसी के पत्ते और केले भगवान के सामने अर्पण करने, क्योंकि पूर्णमास के दिन भगवान के सामने केला चढ़ाने का ही महत्व सबसे ज्यादा होता है। और उसके बाद में, उसके बाद में यह प्रसाद आपको खाना है। कथा सुनने के बाद में, हवन के बाद में मनोकामना के प्रभु हमारी यह मनोकामना पूरी हो, पुत्र की है, धन की है, संत, जो भी आपके मन में कामना है वह मनोकामना आप बोलें और इस प्रसाद खाएं, आपकी मनोकामना पूरी होगी। काफी सालों के बाद में ऐसा योग बन रहा है। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।